स्वागत आपका मेरे AMA education channel के उपर आज के मारी वीडियो के अंदर हम करेंगे statical inference problems जो उसके अंदर आती है quantitative techniques for business decision unit second के मेरे notes हमाई जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर मेरे statical inference का basic चीजे study की थी क्या उसकी process होती है क्या उसकी definition होती है क्या वह important होती है तो वह सब चीजे हमने study की थी अगर आप वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका link description में है आप लोग जाके check कर सकते हैं और अगर आप चैनल में नहीं हैं तो सबसे पहले चैनल को जाके subscribe करें बेल अगन प्रेस्ट करें फूर्म सबसे पहले हमारी hypothesis testing and estimation hypothesis testings एक ऐसा test होता है जिसके अंदर हम present population को देखके और samples को देखके उसके accordingق Sugnet сем कि दो लाक किसी के अंदर दो लाग किम है और किसे के अंदर द闯ाट से दस जार रोपर कम है एक लाग चमपहजर है तो हम नेक्स Adapt चीरितनी रहेगी है या तो दो लाग हो जाएगी या दो लाग दस जारू पर स्वरी दो लाग दस जारू जाएगी या एक नब्ब्ब हो जाएगी तो उसी टाइप से क्या बोलते है या जो टेस्ट होता है हमारा इट टेस्ट सम हाइपोथेसिस अबाउड दप्रेजन पोपॉलेशन बेज रोंडा सेंपल डों फॉ सेंपल स मारे हैं उसके अकॉर्दिंग्ली हम प्रेजन पोपॉलेशन को निकालते हैं प्रेज़ल पोपॉलेशन को देखते हैं नेक्स्ट हमारा एस्टीमेशन यूज दा स्टैटिक्स ओप्टेन स्रों डा सेंपल ऐस एं अन इस्टीमेट ऑफ उन्नोन पैरामेटर ऑप कि हम पिछले का एक्जांपल लेते हैं हमारे घर का घर के इंदर हम जब भी हमारे घर में पान्च जारूपे महीने में हमारा घर का जो रसोई का समाने किचन का समाना वह आगता हैं जो किचिन का समाने वो पांच जा रहे तो हमारा एस्टिमेशन क्या होगा कि वह पांच जार रुपए हमारा रसोई का समान का किचिन के समान का पांच जार रुपए हमारा रेंट हो गया और पांच जार रुपए हमारा पतब और जो कर्ची हो गया तो बीस जार रुपए हमे पाने का बिल कम आए या फिर और कोई खर्चा हमारा ना हो और या फिर जैसे हमने पिछली बार जो हम किचेन का समाल लेकर वह बचा हुगा है तो हमें इस बार कम लेकर आना पड़े तो लेकिन हमें कस्टिमेशन लगा ले थे कि 20,000 रुपया हमें घर में खर्चे के लिए यह हुए यह ही चाहिए तो वह चीज होती है देन ऍेक्स है हमारा स्टैप इन टैस्टिंग है हाइपोथीस क्या स्टैप सोते हैं टैस्ट करने के लिए हाइपोथीस को हम लेत हाइपोथीस सबसे पहले हम फोग्लेट करेंगे हाइपोथीस then decide an appropriate significant level एक एक प्रोपेट करेंगे फिर अपना decision ले लेंगे और ब्रीफ में study करते हैं formulate hypothesis first of all hypothesis is a set of about population parameter population parameter होता ही population को बताता है thereafter sample data is collected sample static collected and information is used as is how fair in the hypothesis parameter is correct फिर जब हम collect कर लेते हैं जो भी हमारा statistical data होता है तेन वो देखते हैं कि जो हमारी hypothesis है parameter वो correct है या नहीं है पर formulate करेंगे उसको and this hypothesis are the constructed in the such a way that is and one hypothesis is expected the other is rejected तो उसके अंदर जो हमने consult की है जो हमने correct choose की है तो उसके अंदर जो correct लगेगी उसको हम accept कर लेंगे जो हमें अच्छी सही नहीं लेगे उसको हम reject कर देंगे इसके अंदर हमारा null hypothesis two categories है इसकी hypothesis की two hypothesis are called null hypothesis and alternative hypothesis एक alternative जो हम रखते हैं न की भी ऐसा नहीं होता ऐसा कर सकते हैं hypothesis एक निल hypothesis इसको हम बोलेंगे designed at the HO and design at the HA this point is decide an appropriate significance level the next step in testing hypothesis is to set the suitable significance level to the test validity जो हमारी test validity है HO against HA तो उसके लिए हम significant level को set करेंगे जो with which a null hypothesis adopted and rejected depends on the adopted significance level जो हमारी null hypothesis है उसको हम देखेंगे कि वो reject की जाएगी या उसको हम accept करेंगे वो हम significance level के accordingly करेंगे जो हमने level set किया है उसके accordingly हम उसको reject करेंगे या फिर accept करेंगे इसका select a test criterion इसके अंदर next step के अंदर क्या होगा एक criteria हम set करेंगे कि हमें कितना profitability distribution करना है कितना में profit हुआ है particular test के accordingly common हमारा particular profitability जो भी है उसका हम distribution करेंगे the next step in the hypothesis testing is to be set up a test criterion an appropriate profitability distribution that can be applied is selected from the particular test some of the common profitability distributions are जो हमारी common profitability distributions हो क्या है divide to and t and f हमारी common profitability distribution है कि हमें कितना profit distribute करना है next step हमारा carry out calculations computing is carried out a various statics and there is a standard error based on sample computing जो carry out हो एक static के अंदर statics है and there is a standard error based on sample एक standard error है जो हमारी samples के पर बेस्ट होगी then next हमारा make decisions in this step statical conclusions and decisions are made to reject or accept the null hypothesis depending on the whether the computing valued falls in the rejections or expectations or rejected जो हमारा statical conclusion है वो design decision है उसका वो reject और accept के उपर बेस्ट होता है कि हम उसको reject करेंगे हम new life hypothesis को लेके आएंगे लेंगे नहीं लेंगे उसको reject करेंगे वो depend होगा हमारा किसके उपर जो हमने value compute की है value of fall and rejection and exploitation उसके उपर हमारी based होगी कि हमें new life hypothesis करनी है या नहीं करनी है उसको हम accept करेंगे वो इसके उपर बेस्ट होगी आज की वीडियो के इंदर बस इतना ही आज हमने study किया है stratical inference के जो भी हमारे two problems classify के गए है अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो आप लोग को पते ही क्या करना है comment शेक्ष मुझे बताना है कि आपको वीडियो कैसे लेगी कोई भी डाउट है तो वह भी आप लोग comments शेक्ष मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको इन topics की पेडियेफ चीन है तो टेलीग्राम चैनले का लिंक भी डिस्क्राइब कर सकते हैं फिर मिलते एकने वीडियो के साथ एकने टॉपिक के साथ थैंक्यों वोचिंग माई वीडियो